Moral Vision Kids. ये तो Abdul Bari है, ये तो अच्छा बच्चा है, ये दुआएं सीखता है, अच्छी बातें बताता है। आओ सीखे Abdul Bari के संग।
हाँ, चलो अब पढ़ाई खत्म हुआ, अब मैं ब्रेक लेने जा रहा हूँ, कुछ देर खेल भी लूँगा।
Naved, Naved, अरे यहाँ आओ और ज़रा ये सामान उठाकर रखने में मेरी मदद करो।
आ, गए काम से।
कहाँ हो Naved?
आ रहा हूँ अम्मी।
जल्दी से कदम बढ़ाओ, वो बॉक्स उठाकर वहाँ अलमारी के ऊपर रख दो।
जी अम्मी, रख देता हूँ। मैं बस खेलने ही जा रहा था कि आपने आवाज़ दिए।
क्या तुम्हारी पढ़ाई हो गई?
जी अम्मी।
खेलने के अलावा ज़रा घर के काम में भी हाथ बटा लिया करो।
अब मैं जाऊँ अम्मी?
हाँ ठीक है, जाओ।
ओके अम्मी, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
और ये मेरी प्लेन हवा को चीरती हुए उड़ने लगेगी।
ओ Naved, अच्छा हुआ तुम दिख गए। मैं जरा जल्दी में हूँ बेटा, तुम ये सामान अपनी अम्मी तक पहुँचा दो।
खाला, मेरे हाथ में खिलौना है, मैं इस वक्त खेल रहा हूँ। आप यहाँ तक आ गए हैं तो आप ही दे आइए ना अम्मी को।
हाँ
Naved, ये तुम क्या कह रहे हो?
वो अम्मी, वो
तुम्हें बड़ों की इज्जत करनी चाहिए। जाओ जल्दी से वो सामान मुझे ला कर दो।
जी अम्मी, लाता हूँ।
ठीक है आपा, मैं आपसे बाद में मिलती हूँ। आपका मंगाया हुआ सामान इस थैली में है।
बहुत शुक्रिया आपा। क्या सीख रहे हो तुम Naved? तुम दूसरों की मदद करने में दिलचस्पी नहीं लेते, बस अपने खेल में लगे रहते हो। ऐसा करते रहे तो हम खुदगर्ज कहलाए जाते हैं। और यहाँ तो मदद भी नहीं, बल्कि तुम्हारे अपने घर का काम था ये।
वो अम्मी, मैं
कोई मैं वह नहीं, आइंदा बड़ों की बात सुनो और जो हो सके उनकी मदद किया करो। अब जाओ।
अम्मी, मैं कुछ देर खेलकर आऊँ Abdul Bari और सरफराज के साथ?
अच्छा Abdul Bari है तो ठीक है जाओ, लेकिन जल्दी आ जाना।
जी अम्मी, मैं जल्दी आ जाऊंगा। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
अरे वाह, अच्छा हुआ तुम यहीं मिल गए Abdul Bari, मैं भी खेलने ही आ रहा था।
अस्सलामुअलैकुम Naved।
वालेकुम अस्सलाम। क्या तुम मुझे बुलाने आ रहे थे?
नहीं, मैं तुम्हें खेलने लेने नहीं आया, बल्कि सरफराज के घर जा रहे हैं ना हम।
सरफराज के घर? क्यों सरफराज आए नहीं अब तक?
सरफराज कैसे खेलने आते, तुम्हें याद नहीं? परसों सरफराज गिर गए थे और उनकी कोहनी में चोट आया है।
ओह हाँ, मैं तो भूल ही गया।
ये भी कोई भूलने की बात है। हमें अपने इर्द गिर्द लोगों की सभी के हालात का अंदाज़ा लेते रहना चाहिए और सरफराज तो हमारा दोस्त है।
हाँ, सो तो है। अब चलो हम कुछ देर खेल लेते हैं। मैं खेलने ही आ रहा था।
नहीं नवेद, हमें ऐसे वक्त में सरफराज की मदद के लिए जाना चाहिए। हाथ में चोट लगने की वजह से वो अपना प्रोजेक्ट नहीं बना पाएंगे।
लेकिन इस वक्त तो खेल का वक्त है ना, बाद में चले जाना।
खेलते तो हम रोज़ाना है, लेकिन ऐसे मौके तो कभी-कभी आते हैं जहां हम दूसरों की मदद कर सके।
तो क्या सरफराज ने तुमसे खुद मदद मांगे?
नहीं, इससे पहले कि हमारा भाई हमसे मदद मांगने पर मजबूर हो, हमें पहले से ही आगे बढ़कर मदद करना चाहिए।
पहले ही से?
हाँ, हम ऐसे कैसे दोस्त हो सकते हैं जिन्हें अपने दोस्त की ज़रूरत का ख्याल ही ना हो, उसे खुद आकर कहना पड़े।
मेरे तो कुछ समझ नहीं आया।
देखो, एक Hadees में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो लोग किसी ज़रूरतमंद की ज़रूरत पूरी करेंगे, यानी उसकी मदद करेंगे और उसे राहत पहुंचाएंगे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला भी उन लोगों को आखिरत में राहत देगा। आ, हाँ ठीक है। और हमने कितने ही वाक़यात सुने हैं सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम के कि वो किस तरह लोगों की मदद किया करते। हज़रत अबू बकर, उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वाक़यात ही देख लो। एक मिनट रुको नवेद, उन्हें शायद मदद चाहिए। अस्सलाम वालेकुम चाचा, आपको शायद कोई मदद की ज़रूरत है।
वालेकुम अस्सलाम बेटा Abdul Bari. <laughs> माशाअल्लाह, तुम समझ गए, लेकिन तुम छोटे हो और मुझे ये सामान अपने कांधों पर उठाना है। तुम जाओ, कोई ना कोई आ जाएगा।
नहीं चाचा, मैं अकेला नहीं हूँ। नवेद और मैं मिलकर उठाएंगे तो ये हो जाएगा इंशाअल्लाह। नवेद, यहाँ आओ तो।
हाँ, क्या बात है Abdul Bari?
आओ इसे उठाने में मदद करो। और ये हो गया। मैंने कहा था ना, नवेद की मदद से हो जाएगा।
बहुत शुक्रिया Abdul Bari, और तुम्हारा भी नवेद। अल्लाह तुम लोगों को अच्छा बदला अता करे।
मैंने ये अब्बा से सीखा हूँ, वो हमेशा अपने रिश्तेदारों और दोस्तों की खैर खबर रखते हैं और ज़रूरत पड़ने पर वो मदद भी करते हैं, इससे पहले कि लोग मजबूर होकर उनसे मदद मांगने आए।
हम्म, मेरे भी अब्बा मदद करते हैं।
तो फिर तुम क्यों नहीं करते दूसरों की मदद? लाए दादी, इसे मुझे दे दीजिए, मैं ले चलता हूँ। अच्छी बातें बताता।